Hello everyone, welcome to Modulation Institute. और जैसा आप लोग का डिमांड था कि sir basic engineering graphics BEG के बारे में कुछ टॉपिक्स बता दिया जाए, तो मैं आपको बीईजी का जो भी टॉपिक्स है, जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, जो कि थ्योरेटिकली माध्यम से है या आप बोर्ड पे जो मैं ड्रॉ कर सकता हूँ, तो मैं आपको बता दूंगा यहाँ पे, ताकि आपको जो सेशंस है, जो क्लास में है, जहाँ पे आपको प्रॉब्लम होता है वो आपको सॉल्व हो जाए। बाकी मेरा ये कोशिश रहेगा, देखो चीज़ें ड्राइंग जो है सीट का चीज़ है कि आप ड्राफ्टर लेके और जब आप ड्राइंग टेबल पे आप ड्रॉ करते हो तो वो चीज़ें ज़्यादा प्रैक्टिकली हो पाता है। फिर भी जो थ्योरेटिकली अप्रोच से जो हम मैं कर सकता हूँ, मैं आपको कोशिश करूँगा हंड्रेड परसेंट हेल्प करने का। ओके, अदरवाइज अगर चीज़ें पॉसिबल होता है यहाँ पे तो मैं ज़रूर करता, लेकिन ड्राइंग शीट और प्रॉपर वो ड्राफ्टर लेके और इस तरह से वीडियो के माध्यम से बताना थोड़ा सा इस प्लेटफॉर्म पे मुश्किल है, तो इसलिए मैं कोशिश कर रहा हूँ कि फिर भी आपको कि थ्योरेटिकली कैसे ड्रॉ करना है, कैसे ड्राफ्टर के थ्रू माध्यम से ड्रॉ करना है, वो सब कुछ आपको बताया जाएगा। तो आपके अभी जो स्टार्टिंग के, मुझे लगता है कि जो अभी आपका पेपर होने वाला है, फर्स्ट जो मिड सेम होने वाला है, तो उस मिड सेम में फर्स्ट यूनिट, सेकेंड यूनिट, जैसे लेटर, Title Box, ये सब क्या होता है और स्केल क्या होता है, यही सब आपको पूछा जाएगा। ओके, तो इन बिटवीन मेरा प्लान रहेगा कि आपका फर्स्ट और सेकेंड यूनिट के क्वेश्चंस है जो कि पॉसिबल है बोर्ड के माध्यम से भी सॉल्व करने का, तो मैं आपको बता दूंगा। ओके, तो अभी मैं फिलहाल आपको जो बताने वाला हूँ कि Title Box कैसे ड्रॉ करते हैं। I think uh, सब लोग ड्राइंग शीट समझ गए होंगे कि ड्राइंग शीट कैसे ड्राफ्टर आप लोग मैक्सिमम लोग खरीदे लिए हैं, ड्राइंग शीट भी आप लोग लेके कॉलेज जा रहे होंगे, सॉल्व भी कर रहे होंगे। तो कुछ चीज़ें हैं, बेसिक चीज़ें जो हमें जानना जरूरी है, और बाकी और भी चीज़ें धीरे धीरे एड ऑन होते जाएंगे और आपको हम बताते जाएंगे। ओके, तो आज के वीडियो में हम सीखेंगे कि Title Box कैसे ड्रॉ करते हैं और क्या क्या चीज़ें मेंशन करना होता है। ठीक है, तो सिंपल है, ये डायग्राम आपको दिख रहा होगा। ठीक है, ये येलो है, ये अब मैंने आपको जो आप लोग वहां पे टेप लगाते हो तो इसलिए मैंने यहाँ पे लगाया है कि आपको टेप भी किस तरह से लगाना है वो आपको पता होना चाहिए, वो भी इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है ना, तो सब जब भी हम ड्राइंग शीट जब हम ड्राइंग टेबल पे फिक्स करते हैं तो हम सेलो टेप के माध्यम से, व्हाइट वाला जो टेप होता है उसके माध्यम से, वो भी ऐसा नहीं कि चौला पट्टी वाला, पतला वाला सेलो टेप जो होता है उसके माध्यम से हम उसको पेस्ट करते हैं। और ऐसा नहीं कि पूरा पेस्ट कर देना है, हमें कोशिश करना है कि छह से आठ कॉर्नर पे ही उसको पेस्ट करना है। ठीक है, जैसे चार, जैसे चारों कॉर्नर पे और दो बीच में कर देंगे, इससे ज्यादा दो करना है तो आप एक ऊपर और एक नीचे पेस्ट कर सकते हो। ये पेस्ट करने का है कि आपका सीट ड्राइंग के दौरान अगर आप ड्राफ्टर इधर उधर करते हो तो हिले नहीं, क्योंकि ड्राफ्टर आप बार बार रोटेट करते हो, तो ये रीजन है। ठीक है, अब ड्राइंग शीट, जब भी हम ड्राइंग शीट बनाते हैं तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक मार्जिन छोड़ते हैं। एक मार्जिन, जैसे हमने ये ब्लैक लाइन ड्रॉ किया है ऊपर से, तो इसका हमेशा कोशिश ये होता है कि हम इसका जो मार्जिन रखें, जो हमारा ये मार्जिन हो, ये जो मार्जिन की बात कर रहा हूँ, ये जो मार्जिन हो वो कितना होना चाहिए। ठीक है ना, तो जनरली हम वहां पे कितना लेते हैं, दस सेंटीमीटर के आसपास, सॉरी दस सेंटीमीटर नहीं, एक सेंटीमीटर, दस एम एम के आसपास हम वहां पे रखते हैं, एक एम एम के आस, एक सॉरी दस एम एम। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, टेन।
जितना भी ड्राइंग शीट में हम ड्रॉ करते हैं वो हर एक चीज एम एम में होता है, इसलिए हम एम एम नहीं लिखते। ड्राइंग शीट में हमारा जितना भी ड्राइंग होता है वो सारा एम एम में होता है, तो हम वहाँ पे एम एम नहीं मेंशन करते हैं, केवल वहाँ पे मेंशन करते हैं। जैसे टेन लिखना है तो टेन कर देंगे, फिफ्टीन एम एम होगा या फिफ्टीन लिख देंगे, तो बस यही होता है। अब मार्जिन छोड़ने का पर्पस क्या है? तो मार्जिन छोड़ने का पर्पस ये होता है कि आप टेप चिपकाते हो वहाँ पे, जो सेलो टेप है चिपकाते हो, आप ड्राफ्टर इधर उधर करते हो, टेप उखाड़ने में आपका हो सकता है कि कहीं कॉर्नर फट गया, तो इसीलिए हम उतना मार्जिन छोड़ के रखते हैं ताकि आपका सीट अगर उतना कॉर्नर से अगर कभी टर्न आउट फट भी गया या कुछ हो गया तो उससे आपको ड्राइंग पे नहीं इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है। तो इसलिए हम ड्राइंग शीट में हम मार्जिन लेते हैं दस सेंटीमीटर का बाउंड्री से, जो चारों तरफ बाउंड्री से। तो सबसे पहले ड्राइंग शीट लगाते हैं और हम दस सेंटीमीटर का ड्राफ्टर से प्रॉपर बाउंड्री कर लेते हैं, ठीक है। तो वो एरिया टेप के लिए हो गया, ये सब चीज के लिए हो गया। उसके बाद क्या करते हैं, राइट सबसे नीचे कॉर्नर में राइट साइड में हम यहाँ पे अपना Title Box ड्रॉ करते हैं, ठीक है। आपके जो भी गाइड होंगे, जो भी आपके ड्राफ्टर के इंजीनियरिंग ड्राइंग के टीचर होंगे, इंजीनियरिंग, इसको इंजीनियरिंग ड्राइंग भी बोला जाता है और Engineering Graphics भी बोला जाता है, ठीक है। एक्चुअली हम लोग जब बीटेक में पढ़े थे तो इंजीनियरिंग ड्राइंग बोला गया था। आफ्टर that हम लोग मैकेन-, चूंकि मैं मैकेनिकल से हूँ तो हम लोग को एक और ड्राइंग था मशीन ड्राइंग, तो मशीन के एलिमेंट्स भी ड्राइंग करना होता था। बाकी अभी आप लोगों को इंजीनियरिंग ड्राइंग है तो इंजीनियरिंग या Engineering Graphics जो आप लोग बोलते हो, तो इसमें आपको राइट साइड में Title Box ड्रॉ करना पड़ता है। अब राइट साइड में डाउन जो नीचे Title Box है उसका डायमेंशन क्या होना चाहिए, ठीक है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और क्या-क्या चीजें Title Box में लिखना होता है। तो सीट में क्या होता है कि सीट आप इंफॉर्मेशन होता है एक प्रॉपर, कि आप मान लो आप सीट जमा करने जाओगे, आप एग्जाम दे रहे हो और सीट जमा करने जाओगे तो टीचर नंबर कहाँ लगाएगा। जैसे आप जनरली पेपर में एग्जाम देते हो तो पेपर में क्या होता है कि आपको वहाँ पे मार्क्स दिया जाता है, तो सीट में मार्क्स देने के लिए एक स्पेस चाहिए कि आप सीट किसके नाम से है, ठीक है ना, सीट में क्या बनाया गया है, वो सब कुछ आपको इस Title Box में मेंशन करना पड़ता है। तो इसलिए इसका नाम है Title Box. सिंपल है कि जिसमें आपको इस पूरे सीट का इंफॉर्मेशन, बेसिक इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे मेंशन होना चाहिए कि किस बेसिस पे सीट बनाया गया। अब जैसे Title Box मैंने बनाया है कि आपको Title Box जो ड्रॉ करना है इस तरह से ड्रॉ करना है। ये, ये सेक्शंस पूरे, पूरे सीट का नहीं है, ये जो Title Box है इस एरिया को मैंने बड़ा करके और आपको यहाँ पे दिखाने की कोशिश की हूँ, ठीक है, कि इस एरिया में हम कैसे Title Box को ड्रॉ करते हैं। अब Title Box ड्रॉ करने के लिए हम उस राइट कॉर्नर वाले एरिया में से कितना डायमेंशंस को लेंगे हम, ठीक है। अब ये जो होगा 150 mm मीन्स 15 सेंटीमीटर, ठीक है, 150 mm हम लेंगे कितना, ये वर्टिकल लाइन, ठीक है ना, और जो sorry horizontal line, horizontal line को कितना लेंगे 150 और वर्टिकल में 50।
वर्टिकल में कितना लेंगे? 50। ओके, अब दो चीज बहुत ध्यान रखना, दो एकदम ध्यान रखना। जैसे आपका डायमेंशनिंग है, अभी आप पढ़े होगे या नहीं पढ़े मुझे नहीं पता है, मैं आपको पढ़ाऊँगा इससे आगे कि डायमेंशनिंग बहुत प्रॉपर होना चाहिए, जो एरो होना चाहिए, जो बीच में लाइन होना चाहिए कि डायमेंशनिंग की कौन कितना 150 सेंटी एम एम है, एम एम तो हमें लिखना नहीं है, 150 लिखना है। लेकिन जैसे ये आप देख रहे हो कि ये वर्टिकल लाइन है, उसको एरो एकदम जाके ऐसा लग रहा है कि एरो बस जाके टच कर रहा है, ऐसा नहीं कि उस एरो को हम एक लाइन ड्रॉ किया और एरो को इस पार से उस पार कर दिए, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपका एरो प्रॉपर लग, ऐसा लगना चाहिए कि बस उस लाइन को बस टच किया, ठीक है ना। आप देखोगे तो आपको यहाँ से आइडिया लग रहा होगा कि मैंने जो भी एरो बनाया है बस ऐसा लग रहा है कि उस लाइन को बस टच कर रहा है, ठीक है। तो ये होता है डायमेंशनिंग करना। अब जैसे ये है नीचे वाला है 150 है, तो हम जब भी Title Box बनाएँगे तो Title Box का हॉरिजॉन्टल जो बनाएँगे वो कितना होगा 150, और जो वर्टिकल होगा 50 एम एम। अब उसी में हमको सारा चीजें मेंशन करना है। अब इतना सारा बॉक्सेज है, ये क्या है, इतना सारा बॉक्सेज है, ओके। अब ये 50 है, अब इसको ये है 20 एंड ये है 15 और ये है 15 को दो पार्ट में डिवाइड करोगे तो आप 7.5 एंड 7.5, 7.5 एंड 7.5, ठीक है ना। इसको 20 और ये 15 और ये 15 है, तो 15 को दो पार्ट में डिवाइड करोगे तो 7.5 और 7.5 है, ओके। इतना ही डायमेंशंस की रिक्वायरमेंट थी यहाँ पे। बाकी ये जो है पार्ट को, इसको अपने अकॉर्डिंग इक्वल पार्ट में आप डिवाइड कर लोगे, 5 में करना है, 6 में करना है, तो उसमें आपके जो भी टीचर्स होंगे वो आपको गाइड करेंगे कि क्या-क्या सीट में लिखना है। जनरली जो सीट में लिखा जाता है वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। अगर टीचर्स ने अभी तक नहीं बताया है तो आप जो मैं बताऊँगा वो मेंशन करना। अगर आपको टीचर्स बताएँ कि Title Box में क्या लिखना है तो आप वही चीज मेंशन करना, ठीक है। बेसिक ड्राइंग Title Box का यही होता है। उसके अलावा अब इस बॉक्स में लिखना क्या है, इतना सारा बॉक्स में सीट में लिखना क्या है वो इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप सीट में क्या लिखेंगे, तो सबसे पहले सीट में हम अपना नाम लिखेंगे, तो यहाँ पे लिखाएगा नेम, ओके, और अपना नाम मेंशन करोगे, ओके। उसके बाद जो भी क्लास है क्या लिखना है, class, roll number, okay, name, class, roll number. उसके अलावा जो आप लिखोगे टाइम, कि इस सीट को बनाने में कितना टाइम लगा है आवर्स में, टाइम आवर्स में, ओके, वो भी मेंशन करना है कि सीट को बनाने में कितना टाइम लगा है। आफ्टर that scale, कौन से स्केल पे आपने इसे ड्रॉ किया है, डायगोनल स्केल था या नॉर्मल स्केल था, वो सब कुछ आपको मेंशन करना है। आफ्टर दैट ये सीट कौन सा नंबर था आपका, आपका जैसे एग्जाम में, सॉरी एग्जाम में नॉर्मल डे में आप सीट, तो ऐसा तो है नहीं कि एक ही सीट में सारा सिलेबस खत्म हो जाएगा, हो सकता है फर्स्ट सीट होगा, तो आपको जनरली सिलेबस के दौरान आपको हो सकता है 20 सीट 15 सीट बनाना पड़ता है, तो उसमें हम लिखते हैं सीट नंबर, उसमें क्या लिखेंगे, seat number. Okay, seat number S H T number करके भी लिख सकते हो या S H W T sheet number लिख सकते हो। तो ये आपको एक साइड के बॉक्स में फुल हो गया कि हमें क्या लिखना है, सीट नंबर। आफ्टर दैट ये जो ऊपर वाला सेक्शन है इसमें लिखाएगा आपका कॉलेज का नाम, कॉलेज नेम, जो भी कॉलेज है आपका उस कॉलेज का नाम लिखोगे। Okay, and this is title of the project, title of the project. मान लो कि आप स्केल के ऊपर बना रहे हो ये सीट, तो आप लिखोगे स्केल के ऊपर है, जो भी प्रोजेक्ट का टाइटल होगा उस प्रोजेक्ट के ऊपर आप इस सीट का नाम बताओगे, ठीक है ना। अगर आप टू डी ड्रॉइंग, ये सॉरी, आप प्रोजेक्शंस ऑफ पॉइंट कर रहे हो, प्रोजेक्शंस ऑफ लाइन कर रहे हो, ठीक है ना, प्रोजेक्शंस ऑफ सॉलिड कर रहे हो, तो आपको यहाँ पे लिखना है कि projections of point, projections of line, solid. Okay, ये क्या होता है, ये आपको इसमें दो चीज होता है, अभी मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में, इतना डिटेल नहीं बताऊंगा, बेसिक बताता हूं कि दो चीज होता है, एक होता है फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शंस और एक होता है थर्ड एंगल प्रोजेक्शंस, ठीक है ना। अब ये इंडिकेट क्या करता है, ये फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शंस इंडिकेट कर रहा है, थर्ड एंगल कर रहा है। क्यों फर्स्ट और थर्ड की ही केवल बात होती है, सेकंड और फोर्थ की क्यों बात नहीं होती है, तो ये चीजें भी हम डिस्कस करेंगे, इस वीडियो में नहीं करूंगा, मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। बस इतना जान लो कि आपको ये इंडिकेट करना है, ठीक है ना। दो तरह का ड्राइंग बनता है, आप लोग अगर बनाए होंगे तो फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शंस ये फर्स्ट है और दूसरा एक होता है थर्ड एंगल प्रोजेक्शन, ठीक है। फर्स्ट और थर्ड में क्या डिफरेंस है, क्यों फर्स्ट और थर्ड बोला जाता है, उसका आपको डिटेल वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि वो इंपॉर्टेंट है और आपको थ्योरेटिकल क्वेश्चंस आपको उसमें एग्जाम में पूछा जाता है कि व्हाट इज फर्स्ट एंगल और थर्ड एंगल, या फर्स्ट और थर्ड में डिफरेंस क्या है, और फर्स्ट और थर्ड में ही ड्राइंग क्यों बनाया जाता है, सेकंड और फोर्थ में ड्राइंग क्यों नहीं बनाया जाता, ठीक है ना। उसके अलावा नेक्स्ट जो है इसमें, अब ये गाइड के लिए है, जो भी आपके ड्राइंग के टीचर्स होंगे, आपको यहाँ पे इस सीट को बनाने के बाद कितना ग्रेड मिल रहा है और उसके बाद चेक्ड बाय इस कौन से टीचर्स इसको चेक किया आपका, तो ये सारे चीजें हमें मेंशन करना है। अब सीट का ड्राइंग का एक चीज बहुत ध्यान रखना, जितना नीट एंड क्लीन शीट होगा उतना ज्यादा आपका मार्क्स अच्छा मिलता है। ड्राइंग का क्लियर है कि नीट एंड क्लीन होना चाहिए, ये नहीं कि कहीं पेंसिल घसा हुआ है कहीं कुछ भी, आपको प्रॉपर एकदम क्लियर होना चाहिए। आप इरेजर का मैक्सिमम टाइम यूज करना कि कहीं भी पेपर में गंदगी नहीं होना चाहिए, साफ सुथरा रहना चाहिए और प्रॉपर डायमेंशनिंग होना चाहिए। ये ऐसा नहीं कि लिख रहे हैं मिटा रहे हैं लिख रहे हैं मिटा रहे हैं, बार बार कट करोगे तो ऑटोमेटिक वो सीट का क्वालिटी भी वहां पर डाउन होता है, तो सीट गंदा दिखने लगता है। तो कोशिश करना है कि हम एक दो सीट में कहीं भी कुछ अननेसेसरी चीज कहीं भी कुछ नहीं लिखा होना चाहिए और क्लियरिटी होना चाहिए। इस पेंसिल का आपको अच्छे से यूज करने आना चाहिए कि पेंसिल कौन से पेंसिल को कब यूज करते हैं। अब जैसे मैंने ये लाइन ड्रॉ कर दिया बीच में, ठीक है ना। इसको बोलते हैं सेंटर लाइन। अब सेंटर लाइन का भी एक डायमेंशन होता है, वो मैं आपको बताऊंगा आगे, धीरे धीरे सब कुछ टॉपिक क्लियर कर दूंगा आपको, मतलब आ, कि लाइन कितने टाइप्स के होते हैं, हिडन लाइन क्या होता है, ठीक है ना, किस तरह से आप ड्रॉ करते हैं उसको, सेंटर लाइन को कैसे ड्रॉ करते हैं, ओके, जो हमारा मेन लाइन होगा जिसको हमें दिखाना है उसको किस पेंसिल से यूज करेंगे, तो सब कुछ मैं बताऊंगा। बाकी आपको जो Title Box बनाओगे तो Title Box आपको इसी तरह से आपको बनाना, ठीक है ना, Title Box आपको इसी तरह से आपको ड्रॉ करना है। बाकी आगे भी अगला जो वीडियो मैं कोशिश करूंगा कि आपको टाइप्स ऑफ पेंसिल्स और दूसरा उसी टॉपिक उसी वीडियो में बता दूंगा आपको कि ये फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शंस और थर्ड एंगल प्रोजेक्शंस क्या होता है और क्यों हम सेकंड और फोर्थ में ड्राइंग नहीं करते हैं, ठीक है ना। तो ये सारा चीजें मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको क्लियर कर दूंगा। वीडियो आप मॉड्यूलेशन इंस्टीट्यूट के ऐप पे, ये सारा वीडियो ऐप पे मिल जाएगा, फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। इंजीनियरिंग ड्राइंग का मैं आप सभी कोई चार्ज नहीं लेने वाला हूँ, तो आप लोग ऐप जरूर डाउनलोड कर लेना। आपको एक प्रॉपर सीक्वेंस में आपको वीडियो मिल जाएगा। यूट्यूब अगर छूट भी गया तो आपको ऐप के माध्यम से आपको इसका वीडियो मिलते रहेगा, तो आप ऐप जरूर डाउनलोड कर लेना। और बाकी, बाकी इस कोर्स भी अवेलेबल है तो आप वहां पे देख लेना, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। I think समझ में आ गया होगा कि हमें टाइटल ऑफ द सॉरी जो Title Box है वो कैसे ड्रॉ करते हैं। एक बार जरूर आप लोग कमेंट करना कि वीडियो कैसा लगा, समझ में आया कि नहीं, और क्या आपको मेरे तरफ से हेल्प चाहिए, हम जरूर आपको कोशिश करेंगे हेल्प करने का। Okay, thank you.